पांडिचेरी एक विश्व नगरी प्रकृति सौंदर्य को अपनी संवेदनशीलता के साथ निहार कर प्रवाहपूर्ण भाषा में उसको अभिव्यक्त करने वाले हंसराज दर्शक ने भारत के कई स्थलों की यात्राएँ की। आपकी साहित्य साधना सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी से आरंभ हुई। आपकी एक दर्जन से भी अधिक यात्रा वर्णन की पुस्तकें प्रकाशित हुई। प्रेक्षणीय स्थलों का विवरण देते हुए आपकी लेखनी हमें स्थल विशेष के पूर्वेतिहास से भी परिचित कराती है। आपके यात्रा वर्णन ज्ञानवर्धक, मनोरंजक तथा भारतीय संस्कृति के महनीय तत्वों के परिचायक हैं। प्रमुख कृतियाँ, अमरनाथ दर्शन, बर्फ़ का संसार, घाटियों के स्वर, जय राजस्थान, चाचा के पत्र नन्हे मुन्ने के नाम, देवरम्य हिमालय, कश्मीर से कन्याकुमारी आदि। पांडिचेरी एक विश्व नगरी में पांडिचेरी के पूर्व इतिहास से उसकी वर्तमान स्थितियों तक का परिचय दिया गया है। अरविंद आश्रम, उसकी विशेषताएँ, राजभवन, उसके सामने का उद्यान, उससे संबंधित लोक कथा आदि का अत्यंत ही सरल भाषा में परिचय देते हुए लेखक ने पांडिचेरी के लुभावने समुद्र तट का वर्णन किया है। पांडिचेरी हमारे देश का एक छोटा सा केंद्र शासित प्रदेश है, जिसकी राजधानी पांडिचेरी है। प्राचीन काल में इसे वेदपुरी कहा जाता था। वैसे आज भी यहाँ नगर देवता को वेदपुरीश्वर कहते हैं। प्रारंभ से ही यहाँ पर विदेशियों का आधिपत्य रहा, कभी हॉलैंड का तो कभी फ्रांस का अथवा कभी इंग्लैंड का। सन 1816 से यह क्षेत्र निरंतर फ्रांसीसियों के अधिकार में रहा। देश की स्वाधीनता के पश्चात पहली नवंबर उन्नीस सौ चौवन को इस फ्रांसीसी बस्ती का विधिवत भारत को हस्तांतरण हुआ और उसके ठीक दो वर्ष बाद उसी दिन यह क्षेत्र भारतीय संघ का एक महत्वपूर्ण अंग बन गया। पांडिचेरी को देखने की मेरी लालसा कई वर्षों से थी, परंतु इसका सहयोग मुझे 23 जनवरी को मेरी दक्षिण भारत यात्रा के दौरान प्राप्त हुआ, जब हम चिदम्बरम से होकर यहाँ पहुँचे। यह जगह चिदम्बरम से लगभग सड़सठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। वस्तुतः पांडिचेरी की नगरी दो भागों में बटी हुई है, एक गोरी बस्ती और दूसरी काली बस्ती। गोरी बस्ती फ्रांसीसी ढंग पर बसाई गई है, जिसमें परस्पर काटती हुई सीधी सीधी व पक्की सड़कें हैं। इनके नाम फ्रेंच भाषा में ही लिखे हुए हैं। हर एक चौराहे की सड़क का पूर्वी सिरा समुद्र तट की ओर चला जाता है। नगरी का दूसरा हिस्सा भारत की पुरानी बस्तियों की तरह है, जिसमें तंग सकरी गलियाँ और कच्ची पक्की सड़कें हैं। यहाँ की आबादी आजकल ढाई तीन लाख के लगभग होगी। पांडिचेरी के नाम के साथ हमारे देश के स्वाधीनता संग्राम के जिन दो महान अग्रदूतों का नाम जुड़ा हुआ है, वे है योगीराज अरविंद और तमिल के सुप्रसिद्ध कवि सुब्रमण्यम भारती।
सन 1910 में जेल से छूटने के कुछ समय बाद अरविंद बंगाल को छोड़कर फ्रांसीसी अधिकृत क्षेत्र चांदपुर होते हुए पांडिचेरी पहुँचे। श्री अरविंद के पांडिचेरी पहुँचते ही उनके कुछ पुराने साथी भी यहाँ आ मिले, जिनमें मदर यानी फ्रांसीसी महिला श्रीमती रिशार प्रमुख थी। प्रथम यूरोपियन महायुद्ध छिड़ जाने पर वह कुछ समय के लिए भारत से बाहर जापान रही और फिर 1920 में पांडिचेरी लौट आई। सन 1926 में योगीराज अरविंद के एकांत में चले जाने से वह अपने जीवन के अंत तक अरविंद आश्रम का संचालन करती रही। 17 नवंबर 1973 में श्री माँ का चौसठ वर्ष से भी अधिक आयु में देहावसन हुआ। अरविंद आश्रम पांडिचेरी का प्रमुख आकर्षण है। इसके मुख्य भवन में अरविंद और माँ की समाधियाँ हैं, जो आजकल देश विदेश के हज़ारों अध्यात्म प्रेमियों एवं यात्रियों का दर्शन केंद्र बनी हुई है। आश्रम के लगभग 2000 स्थायी आश्रमवासी हैं, जिनके साफ़ सुथरे भवन मुख्य आश्रम के चारों ओर निर्मित हैं। साथ ही यहाँ पर कई लघु उद्योग भी हैं। आश्रम के अपने दो बड़े बड़े मुद्रणालय, हाथ से बने कागज़ का एक कारखाना, कपड़ा बुनने के करघे, आटा व तेल की मशीनें, भोजनालय, एलोपैथिक चिकित्सालय, बेकरी दुग्धशाला, शिक्षा केंद्र तथा खेल के मैदान है। श्री माँ के शब्दों में यह नगर एक का नहीं है। प्रत्येक सद्भावी मनुष्य जो प्रगति के लिए और एक उच्च तथा सच्चे जीवन की कामना रखता है, वह इस नगर में आमंत्रित है। इस आश्रम की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यहाँ जीवन से भागने की शिक्षा नहीं दी जाती, बल्कि समस्याओं को आंतरिक प्रकाश से सुलझाने की प्रेरणा दी जाती है। इसमें जाति, धर्म, प्रांत, राष्ट्र, संपत्ति किसी आधार पर भेदभाव नहीं किया जाता। सचमुच ही अरविंद आश्रम समस्त मानव जाति का एक जगमगाता प्रकाश पुंज है। अब यहाँ पर ओरोविल नाम से एक विश्वनगरी बन रही है, जिसमें संसार के सभी देशों के लोग मिलजुल कर नई दुनिया बसाने की कोशिश करेंगे। सभी देशों की मिट्टी डालकर इस विश्वनगरी की नींव पड़ चुकी है और निर्माण का कार्य चल रहा है। ओरोविल का अर्थ है उषा नगरी। इस विश्व नगरी की योजना का परिचय देते हुए श्री माँ ने कहा है, ओरोविल एक ऐसा सार्वभौम नगर बनना चाहता है जहाँ सब देशों के नर नारी शांति और बढ़ते हुए सामंजस्य के साथ रह सके। वह मत मतांतर, राजनीति और राष्ट्रीयता से ऊपर होगा। ओरोविल का उद्देश्य है मानव एकता को सिद्ध करना। पांडिचेरी के अन्य दर्शनीय स्थलों में डुप्ले स्थल, राजभवन उद्यान, फ्रेंच संस्थान, मेडिकल कैंपस, समुद्र तट तथा विलियानूर मंदिर है। भारत में फ्रांसीसी बस्तियों को स्थापित करने वाले भूतपूर्व गवर्नर डुप्ले की यहाँ पर एक खड़ी मूर्ति निर्मित है।
डुप्ले क्लाइव का प्रतिद्वंदी था, जिसने 40 वर्ष तक निरंतर इस नगरी पर शासन किया। इस प्रतिमा के पीछे की ओर डुप्ले स्थल है, जिसके मध्य में पेरिस के प्रसिद्ध विजयपौर की अनुकृति है। स्मारक के पश्चिम में हाईकोर्ट, सचिवालय, प्रकाश स्तंभ, सार्वजनिक पुस्तकालय आदि सरकारी इमारतें हैं। राजभवन के सामने एक सुंदर सा उद्यान है, जिसके बीचों बीच एक युवती की प्रतिमा बनी हुई है। इसके हाथ में दो घड़े हैं, जिसमें से नली द्वारा पानी निकल रहा है। वास्तव में यह एक गणिका का स्मारक है, जो फ्रांसीसी शासनकाल के समय का है। इस संबंध में यहाँ एक लोक कथा बहुत प्रसिद्ध है। ऐसा कहा जाता है कि सोलहवीं शताब्दी में विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय एक बार विलियानूर आए। मदुरापालयम के पास से गुजरते हुए उनकी दृष्टि सहसा एक सजे धजे मकान पर पड़ी, जहाँ से सुगंध आ रही थी। राजा ने यह समझकर कि यहाँ अवश्य ही मंदिर होगा, उसने सिर झुकाकर प्रणाम किया और आगे चल दिया। बाद में जब राजा को यह मालूम हुआ कि वह तो किसी गणिका का घर था, उसे बड़ा क्रोध आया और उसने उसी समय मकान को गिराकर वहाँ पर एक तालाब बनवाने की आज्ञा दी। गणिका को इस बात का पता चलते ही उसने राजा के पास जाकर विनती की, महाराज, मुझे क्षमा कीजिए, मेरी यह प्रार्थना है कि यह तालाब बनवाने का अवसर मुझे ही दिया जाए। राजा ने उस गणिका युवती की बात मान ली। उस गणिका ने अपना सब कुछ बेचकर वहाँ पर एक तालाब बनवाया। वह तालाब आज भी उस गणिका की याद दिलाता है। पांडिचेरी में वर्षों तक फ्रांसीसी उपनिवेश रहने के कारण फ्रेंच संस्कृति का प्रभाव पड़ना स्वाभाविक ही है। यहाँ की मुख्य भाषाओं में तमिल और फ्रेंच है। फ्रेंच के शोध के लिए यहाँ पर सन 1955 में फ्रेंच संस्थान नाम से एक संस्था की स्थापना की गई। इसमें भारत फ्रांसीसी अभिलेखों की सामग्री का पर्याप्त भंडार है, जिसमें चौदह हज़ार पुस्तकें हैं। इस संग्रहालय में कई ऐसी दुर्लभ पुस्तकें भी हैं जो फ्रांसीसी विद्वानों ने भारत पर लिखी है। इस संस्थान के भारतीय विद्याखंड में डेढ़ हज़ार से भी अधिक संस्कृत के ग्रंथ और पांडुलिपियाँ हैं, जो इस पुस्तकालय की बहुमूल्य संपदा है। मेडिकल कैंपस में मेडिकल कॉलेज, सार्वजनिक अस्पताल, पुस्तकालय सारे देश में प्रसिद्ध हैं। यहाँ का प्राणी शास्त्र म्यूजियम तो सचमुच ही देखने लायक है। यह स्थान बस्ती से चार पाँच किलोमीटर दूर धन्वंतरी नगर के पास है। फ्रांसीसी शासनकाल में पांडिचेरी एक प्रमुख बंदरगाह था और फ्रांस का सारा व्यापार यहीं से होता था। यहाँ का समुद्र तट बड़ा ही सुंदर है। इसके किनारे किनारे एक पक्की सड़क भी बनी हुई है, जिस पर टहलने व हवा खाने के लिए बहुत से लोग सुबह शाम इकट्ठे होते हैं। यहाँ के फुटपाथ पर खड़े होकर देखो तो ऐसा लगता है जैसे नील सागर अपना विशाल भुजपास पसारे हिलोरे ले रहा है। प्रातः सूरज निकलने का दृश्य तो बड़ा लुभावना होता है, मानो सूर्य सागर के गर्भ से धीरे धीरे ऊपर उठ रहा हो। पर्यटकों की सुख सुविधा एवं मनोरंजन के लिए यहाँ पर एक क्लब भी है। पांडिचेरी की मूर्तिकला भी देखने योग्य है। यहाँ के निकटवर्ती स्थानों में विलियानूर, तिलीनूर तिलीनूर, वीरपट्टनम, वाहूर, सिकंदर कोइल, आदि मंदिरों में निर्मित मूर्तियाँ एवं कलाकृतियाँ आज भी द्रविड़ शैली की प्राचीन कालीन उत्कृष्ट मूर्तिकला का परिचय दे रही है।